हेलो स्टुडेंट्स एंड फ्रेंड्स आज का टोपिक है बेल्ट पट्टा बेल्ट पावर ट्रांस्मिनेशन का एक माध्यम है जो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं पावर ट्रांस्मिनेशन और उसमें से जो और भी साधन है जिसमें से साप्ट पुल्ली यह सब हम लोग में पढ़ चुका है अग तीसरा है बेल्ट जो कि साप्ट और पुली के सायते से काम करता है तो आई हम लोग देखते हैं इंट्रोडक्शन पहले बेल्ट का परिचे क्या है तो सक्ति पारेशन पावर ट्रांसमिशन में चालक पुली एवं चलित पुली को जिस माध्यम के द्वा अर्थात बिना सिलीब किये पुली के साथ घुमता है और पुली को घुमाता है यदि बात करें मेटेरियल की सामगरी की की बेल्ट की सामगरी का बना होता है तो बेल्ट साधारने तह चमड़ा कपड़ा जिसको केनवास बोलते हैं रवर नाइलोन इत्यादी सामगरी के कार की आविशक्ता अनुशार बनाई जाते हैं आगे हम लोग देखेंगे कि इसका uses कहा होता इसका उपयोग कहा करते हैं तो built के मुख्योग निमलिकित हैं पहला है कि दूर या नजदीक में साप्ट पर दो fix पुलियों को built से जोड़ कर power transmit करना अर्थात जब दो पुलि को साप्ट पर fix कर देते हैं तो उस पुलि का काम तब पुरा होता है या पुलि जिस उदेश से लगाए जाता है वो उदेश तब पुरा होता है जब वो दो पुलि के बीच built लगा हो तब जाकर के एक चालक पुलि के द्वारा चलित पुलि को सक्ति पारेशित किया जा सकेगा दूसरा है कि built द्वारा दो साप्ट को आपस में सीधी या विपरीत अर्थात उल्टी दिशा में घुमाना हाँ दोस्तों built के द्वारा हम लोग साप्ट को या तो एक ही दिशा में घुमा सकते हैं या उसके विपरीत दिशा में भी घुमा सकते हैं ये built के द्वारा संभव होता है तीसरा है कि built के उप्योग से चलित मसीन पर अधिक लोड होने पर built का स्लिप कर जाना जिससे मसीन रोग जाता है और द्रगटना जैसे इस्तिती टल जाती है या भी एक built का उप्योग है कि जब हम लोग load को calculate नहीं कर पाते हैं और हम लोग built का परयोग करते हैं दो मसीन के बीच में तो चलित या चालक मसीन पर जब load ज़ादा बढ़ जाता है तो क्या होता है built यदि load नहीं उठा सकता तो वो sleep कर जाता है और built के sleep करने से एक अच्छा काम हो जाता है कि उससे जो है मसीन तुरगटना ग्रस्त होने से बच जाती है और machine रुख जाती है आगे यदि हम बात करें इसके merits का कि इसमें गुन क्या होता है इसका merits क्या है elasticity का गुन होना चाहिए पहला गुन क्या है elasticity लचिलापन का गुन होना चाहिए दूसरा है कि built की बोटाई पूरी लंबाई में एक समान होना चाहिए built का जो मोटाई है ठिकने से वो पूरी लंबाई में एक समान होना चाहिए कहीं जादा और कम नहीं होना चाहिए बेल्ट में मूडने का गुन होना चाहिए बेल्ट में जो है सु मूडने वाला गुन होना चाहिए जिससे कि वह पुली पर अच्छे से रोटिट कर सके गुम सके अगला है टाई परकार बेल्ट के परकार को निमलिकित अधारों पर वर्गिकरित किया गया है पहला है बनावट के अधार पर बेल्ट के परकार और दूसरा है कारियों के अधार पर बेल्ट के परकार तो पहला हम लोग देखेंगे बनावट के अधार पर built निमलिकित परकार के होते हैं पहला है laser build, canvas या cotton build, rubber build, nylon build ये चार परकार का जो है ये बनावट के अधार पर यानि मतलब इस जो material से बना है उसके अधार पर बात किया गया है तो पहला एदिम laser build की बात करें चमड़े का पटा तो इस परकार के build को load खिचने के अनुसार चमड़े के एक या एक से अधिक सतों को आपस में जोड़ कर तयार किया जाता है इस परकार के build पर नमीत था ताप का परभाव अधिक पड़ता है जी दोस्तों यहाँ पर हम लोग ध्यान देंगे कि इस परकार का जो build है चमड़े का जो build है इसको एक से अधिक चमड़े की परत को जोड़ कर तयार किया जाता है load खिचने के अनुसार कितना load हमको उससे खिचना है इसके अनुसार हम लोग उसके थिकनेस को बढ़ाते हैं एक परत, दो परत, तीन परत, चार परत इस तरह से करके और उसके बाद हम लोग इस build में एक खामी या है कि इस build में नमी और ताप का परभाव पड़ता है अर्थात इसका संडक्षन करना थोड़ा कटिन होता है दूसरा है canvas और cotton build canvas और cotton build मतलब एक canvas या कपड़ा का build इस परकार के build को load खिचने के अनुसार कपड़े के एक या अधिक से अधिक सत्हों को आपस में जोड़ कर दयार किये जाता है इस परकार के build पर नमी तथा ताप का परभाव कम पड़ता है कम कहने का मतलब है कि चमड़े का जो build है उसके अनुसार इस पर उसके अपेक्षा में इस build पर नमी और ताप का परभाव कम पड़ता है अब यदि हम बात करें rubber build का तो इस परकार के बेल्ट को कपड़े तथा रवर को आपस में बुलकेनाइज़ करके तयार किया जाता है अर्थात कपड़े और रवर को आपस में बुनकर तयार किया जाता है इस परकार के बेल्ट को प्राया बिना जोड के तयार किया जाते हैं और इस built में जोड़ नहीं होने के कारण इस built में vibration कम होती है, धड़कन कम होती है, vibrate कम करता है, इस पटों पर नमी तथा ताप का बहुत कम असर पड़ता है, लेकिन तेल या grease के संपर्ग में आने से या built खराब हो जाते हैं, इस परकार के built में कहा जाए तो नमी का कोई भी असर नहीं पड़ता, मतलब बहुत कम कहने का मतलब यहाँ पर नमी और ताप बहुत कम कहने का मतलब है कि ना के पराबर इस पर नमी का असर पड़ता है, यदि हम आगे देखें नायलोन बेल्ट की, तो इस परकार के built को लोड़ खिचने के आविशकता कहने उसार, मोटाई में नायलोन के एक ही श्ट्रीप को जोड़ कर उसके उपर एवं नीचे सतों में कपड़े एवं चमड़े की एक परत, लेयर लगा कर तियार किया जाता है, हाँ दोस्तो इस परकार का जो built है, नायलोन built है, वह एक ही श्ट्रीप में, यानि कि हमको जितना भी लोड खिचना हो, उसके दोरा जितना भी लोड पारेसित करना हो, तो उस अनुसार हम उसका मोटाई ले ले लेते हैं, और वह एक ही श्ट्रीप का होता है, और उसके उपर नीचे सतों पर कपड़े या चमड़े की एक लेयर लगा देते हैं, और तयार करते हैं, इस परकार के built में भी प् बेल्ट है, उस पर नमी, तेल, ताप, इत्यादी का प्रभाव नहीं पड़ता है, सभी built की तुलना में या built अधिक लोड खिसता है, तथा इसे अधिक speed पर भी परियोग में लाया जा सकता है, ये built सबसे अच्छा है, उप्योगी है, इस पर किसी भी परकार के तेल, ताप नमी का परवो नहीं पड़ता है, भी built द्यादी जो है, इस नाइलोन और रवर बेल्ट का बनाया जाता है, अब दूसरा यदि हम बात करें कारियों के अनुसार, या कारियों के अधार पर built की परकार, तो वो होता है, पहला flat built, भी built, ribbed built, tooth built, link built, तो flat built अर्था चोड़ा built, समतल built, तो flat built का अनुपरस्त कार्ड जो होता है, cross section जो होता है, वो आईता कार होता है, आयत क्या कार का होता है, cross section तो आप समझ ही रहे हों कि, कि जब उसको सामने से काटा जाता है, तो जिस आकार का दिखता है, उस चीज का cross section करते हैं, इस built का उप्योग अधिकतर drum pulley पर कि जाता है, क्योंकि drum pulley के face भी समतल होता है, इस परकार के build को पूली के अनुशार आविशकता के अधार पर अलग-अलग चोड़ाई में त्यार किया जाता है, इस परकार के build को उसके लंबाई, चोड़ाई और मोटाई के माप के अधार पर दस आया जाता है, flat build के द्वारा 10 मीटर दूरी तक अधिक तम 1400 मीटर पर 30 मिनट सर्फेस स्वीट को ट्रांसमीट किया जाता है, अब यदि हम बात करने भी build की, तो भी build का अनुपरस काट भी अकार का होता है, लेकिन यदि exact cross section की बात करें, तो यह संबलम चतुरबूज के अकार का होता है, इस परकार के build मे उसके cross section chin एवं IS number के अनुसार बर्गी कृत किया जैसे C3048, IS2494 से लेकर के 19741 इत्यादी, यह बिना जोड़ वाले build हैं, भी build के cross section chin को A से E तक standard size में लिखा जाता है, हाँ दोस्तों, भी build के cross section chin है, उसको A से E तक, जो alphabet का A से E है, A, B, C, D, E तक standard size में लिखा गया है, जो नीचे table में दर्सा आया गया है, यदि हम ऐसे बात करें कि chin nominal 14 mm में, nominal मोटाई mm में, और यह देखे, cross section हम बनाए हुए हैं, तो यहाँ पर chin A की बात करें, तो nominal 14 mm और nominal मोटाई 8 mm, यह A चिन से denote करते हैं, B चिन में 17 mm, 11 mm, C में 22 mm, 14 mm, D में 32 mm, 19 mm, E 38 mm, और 33 mm, कम समय लेते हुए हम आपको बता रहे हैं, कम समय में अधिक से अधिक जयनकारी देने का परियास कर रहे हैं, तो आप थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे, सब समझ में आ जाएगा, वीडियो देखेंगे, समझ में आ जाएगा, आगे एक जयनकारी है कि B बेल्ट द पर लंभाई के साथ, यानि लंभाई के का आक्ष्य है, रेखा, उसके समांतर में कुछ रिप्ड अर्थाद उठी हुई लाइने बनी होती है, जो घर्षन को बढ़ाकर पुल्ही के साथ, अच्छे से समाई जितों कर पावर ट्रंस्मिट करती है, घर्षन को बढ़ाती है, रीट को गरा बनाने का मतलब होता है बेल्ट के सतर पर कि उसको घर्षन को अधिक करना जिससे वह पुली से सिलीप नहीं करे और दूसरा है टूथ बेल्ट टूथ बेल्ट क्या होता है इस परकार के बेल्ट में बेल्ट के निचले सता पर चौड़ाई के साथ थोड़ी थोड़ी दूरी पर उठी वी लाइने बनी होती है जो दातों के समाल होती है इस बेल्ट के परियोग में पुली पर अर्थात पुली के फेस या सता पर बीसी पर इस परकार के दाते होने आवश्यक है ताकि दोनों का समायोजन एड्जस्मेंट हो सके इस परकार के बिल्ट का भी परियोग कम दूरी में शक्तिपारेशन के लिए घर्शन को बढ़ानीत्यू किया जाता इस परकार का जो बिल्ट है ये सब बिल्ट वहाँ पर किया जाता है से मसीन के अंदर मसीन के अंदर यदि दो चलित और चालक पार्ट्स हो तो उसके बीच उसके बीच यदि बरावर बेल्ट स्लीप कर जाए या कभी-कभी बेल्ट स्लीप कर जाए तो उसको हमेशा बेल्ट को लगाना कठीन होता है तो वहाँ पर इस परकार के बेल्ट लगाए जाते हैं कि वह अधिक समय तक ना खुले ना स्लीप करें तो उस जगह पर जो मसीन का अंदर वाला भाग है अंदरुनी भाग है वहाँ पर यदि बेल्ट का परयोग किया जाता है तो वहाँ पर जो है इस बरकार का बेल्ट टूथ बेल्ट रिप्ड बेल्ट इस सब का खोलना अंदर फिर उस बेल्ट को लगाना फिर चलाना क्या दोस है नहीं है बार बार खुलना इसलिए इस परकार के जगहों पर इस परकार के बेल्ट का परयोग किया जाता है अब यदि हम बात करें तो लिंक बेल्ट लिंक बेल्ट क्या है इस परकार के बेल्ट को चमड़े के चोटे-चोटे टुकड़ों को जोड़ का दयार किया जाता है इस बेल्ट में चोटे-चोटे चमड़े की कई टुकड़े होने की वज़े से इसे आवसकता अनुसार चैन की तरह चोटा या बढ़ा किया जा सकता हाँ ये चोटा-चोटा जो है चैन का चोटा-चोटा जो है इसका लेदर का टुकडा को जोड़ करके रिवेटिंग करकर के बनाया जाता है आपस में जोड़ कर इसको हम परियोग में लाते हैं इसको हम लिंक बिल्ट करते हैं तो आज के बिडियो में बस इतना ही आगे मैं और भी बिल्ट का ही बिडियो ले करके आऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस किस तरह का ड्राइब होता है किस किस बिधी से हम लोग बिल्ट का परियूग करते हैं और आज के वीडियो में इतना है, आप लोग देखिए, वीडियो को समझे, सुने, और ये दे किसी प्रकार का प्रस्त आपके मन में हो, तो आप हमसे पूछिए, मैं उसका जवाब दूँगा, तब तक के लिए दाने बादूँ